Hello students, welcome to my YouTube channel Vijay Awasthi. तो देखिए, जो हमारा प्रीवियस जो हमारा क्वेश्चन जो हमारा चल रहा है R D Sharma book tenth class से, एक्सरसाइज नंबर है हमारी 2.1 और इसके अंदर हमारा जो क्वेश्चन नंबर टू है उसके हम फिफ्थ पार्ट जो है वो प्रीवियस वीडियो के अंदर सॉल्व कर चुके हैं। तो आज मैं आपको सॉल्व कराता हूँ। अब इसका नेक्स्ट पार्ट जो है पार्ट नंबर सिक्स है इसका। इसमें देखिए one upon a alpha plus beta plus के one upon a beta plus b. इधर देख लीजिए आप, क्वेश्चन है ये इसका। इसका जो सिक्स पार्ट है, if the alpha and the beta are the zeros of the quadratic polynomials, जो हमें इक्वेशन दे रखी है a x square plus के b x plus c, then absolute value जो हमें करनी है वो किसकी करनी है, इसकी करनी है हमें सिक्स पार्ट। इससे पहले के पार्ट जो हैं उनकी वीडियो में पहले बना चुका हूँ। आइए इसे सॉल्व करते हैं। इसके अंदर हम क्या करेंगे, हम यहाँ से सबसे पहले इसका लेंगे हम एलसीएम। इस पार्ट यहाँ इन दोनों का क्या करेंगे हम एलसीएम लेंगे, और इन दोनों का एलसीएम लेने के लिए हम लेते हैं दोनों का एलसीएम। तो ये आ गया आपका ए अल्फा प्लस बी और ए बीटा प्लस के बी, इन दोनों का एलसीएम आ गया। अब इसके बाद में क्या होगा, इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो ए बीटा प्लस के बी आ जाएगा, ठीक है, प्लस के क्या आ जाएगा, ए अल्फा प्लस के बी। तो ये हमने क्या करा, इन दोनों का हमने ले लिया इसका एलसीएम। अब हम क्या करेंगे, देखिए ए ए वाले जो हैं ये हम इन दोनों को हम जरा एक साथ ले लेते हैं। तो नेक्स्ट इसके साथ नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, ए अल्फा, देखो दोनों ही प्लस के हैं तो हम आगे पीछे ले सकते हैं अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग जो है, बीटा और प्लस के बी और बी क्या हो जाएंगे, two b upon a alpha plus के बी और ए बीटा प्लस के बी, ठीक है। अब क्या करना है हमें, इन दोनों में से ए जो है हम कॉमन ले लेंगे, तो इसके साथ में आ जाएगा ए कॉमन लेने के बाद में अल्फा प्लस के बीटा प्लस के टू बी और अपॉन इसमें क्या करना है, हम इसके अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे ब्रैकेट की ब्रैकेट में। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ए की अगर हम इसके अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा ए अल्फा और प्लस के ए बीटा प्लस बी, और फिर बी की भी ऐसे मल्टीप्लाई होगी बी, जैसा कि हम ब्रैकेट की मल्टीप्लाई करते हैं हम उसी तरीके से इसकी मल्टीप्लाई हम कर रहे हैं। अब क्या हो जाएगा, अल्फा प्लस के बीटा तो ये यही रहेगा, प्लस के टू बी और नीचे हो जाएगा, हम जब इन दोनों की मल्टीप्लाई, देखो ए की ए में मल्टीप्लाई होगी तो a square alpha beta, a square alpha beta और प्लस के क्या हो जाएगा ए बी अल्फा, समझ रहे हो, a b alpha, a b alpha हो गया ये, प्लस के अब इसकी करेंगे तो ए बी बीटा ए बी बीटा और प्लस के क्या हो जाएगा, बी की बी में मल्टीप्लाई होगी बी स्क्वायर। ठीक है, अब इससे हम थोड़ा आगे आते हैं। अब हम यहाँ से क्या करेंगे, इन दोनों के अंदर से हम यहाँ पे हम इन दोनों में से ही क्या करेंगे, हम इसमें से कॉमन ले लेंगे। अब हम जब इसमें से कॉमन लेंगे तो हमें क्या करना है, हमें यहाँ से अपना इन दोनों के बीच में से कॉमन उठा लेना है। तो देखिए हम इन दोनों में से जब कॉमन लेंगे तो हमारा कॉमन जो आ जाएगा, हमें इन दोनों में से कॉमन जो लेना है तो देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे, ए अल्फ़ा बीटा और प्लस के टू बी, और इसके साथ में क्या हो जाएगा, देखो अल्फ़ा बीटा यहाँ पर जो इनका प्रोडक्ट जो है हमारा जीरोस वैल्यू के जो मल्टीप्लाई है वो तो वैल्यू हमारे यहाँ पे सीधी बन रही है, तो हम इससे तो बिल्कुल भी छेड़ेंगे नहीं। अच्छा, इन दोनों में से हम कॉमन ले सकते हैं। देखो ए बी अगर हम यहाँ से कॉमन ले लें तो ब्रैकेट में क्या मिल, मिल गया हमें, सम ऑफ जीरोस और प्लस के बी स्क्वायर। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस और सम ऑफ जीरोस, ये यहाँ पर हम वैल्यू पुट कर देंगे। ये तो हो गया हमारे सम ऑफ जीरोस और ये हो गया प्रोडक्ट। आइए हम यहाँ पर इनकी वैल्यू पुट करते हैं। तो ए प्लस के ये जो हमारी सम ऑफ जीरोस जो है, हम इसकी ये वैल्यू पुट कर देंगे। तो स्टूडेंट्स हम यहाँ से क्या करेंगे, इसकी सम ऑफ द जीरोस की वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर देंगे। तो हमारी सम ऑफ द जीरोस की वैल्यू क्या थी, सम की वैल्यू थी हमारी यहाँ पर जो थी, हमने जो इक्वेशन है हमारी, इक्वेशन थी हमारी ए एक्स स्क्वायर प्लस के बी एक्स प्लस के सी। तो हमारी जो सम की वैल्यू थी वो थी सम ऑफ जीरोस माइनस के बी अपॉन ए, और जो प्रोडक्ट जो था वो क्या था, सी अपॉन ए। ठीक है, तो हम यहाँ से क्या करते हैं, हम यहाँ से इनकी वैल्यू को पुट कर देते हैं। ए सम ऑफ जीरोस यानी कि माइनस के बी अपॉन ए और प्लस के two B upon A square, product की वैल्यू सी अपॉन ए और प्लस के ए बी सम की वैल्यू बी अपॉन ए और प्लस के बी स्क्वायर। तो देखिए यहाँ से ये कैंसिल हो गया, यहाँ से इसका स्क्वायर कैंसिल हो गया, ए से ए कैंसिल हो गया, तो ये क्या बन जाएगा, यहाँ से बचा हमारा माइनस के बी, तो माइनस के बी प्लस के टू बी अपॉन यहाँ से रह गया ए सी, ए सी, ठीक है, यहाँ से हमारा ए सी रह गया और माइनस के देखिए बी की बी में मल्टीप्लाई हुई माइनस के बी स्क्वायर और प्लस के ये वाला बी स्क्वायर, इससे ये कैंसिल हो गया। इससे ये कैंसिल होने के बाद में यहाँ क्या हुआ, देखिए प्लस के टू बी है, एक माइनस बी है, तो यहाँ से क्या बच गया बी और अपॉन यहाँ से रह गया ए सी। तो इसका आंसर हमारा जो आया है इसका क्या बन गया हमारा बी अपॉन ए सी। तो स्टूडेंट अब इसका हम नेक्स्ट पार्ट करते हैं। नेक्स्ट पार्ट जो हमारा सेवन्थ पार्ट है हमारा beta upon A alpha plus B plus के अल्फा ए बीटा प्लस के बी, ये है हमारा इसका सेवन्थ पार्ट। आइए हम इसे सॉल्व करते हैं। तो ये जो हमारा पार्ट है इसके लिए जो है हमारी इक्वेशन हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं, beta Upon A alpha plus B और प्लस के क्या है हमारा? अल्फ़ा और अल्फ़ा बीटा प्लस के बी। तो अब इन दोनों में से क्या करेंगे, जैसा कि हमने पिछले क्वेश्चन में हमने करा है, हम इन दोनों का भी जो है एलसीएम नोट कर लेंगे। तो हम इनका एलसीएम नोट कर लेते हैं। इन दोनों का एलसीएम लिया ए अल्फ़ा प्लस के बी एक ब्रैकेट में और दूसरे में आ गया अल्फ़ा बीटा प्लस के बी। यहाँ से अब हम इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे तो alpha A alpha plus के बी और यहाँ से इसमें, अच्छा इसकी तो इसमें मल्टीप्लाई कर दी हमने ए अल्फ़ा प्लस बी और इसमें इसकी मल्टीप्लाई करते हैं। चलो मैं पीछे से नोट कर देता हूँ, आएगा यही हमारा, क्योंकि बीच में प्लस है तो आगे पीछे करने से हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब हम इनके अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं। जब हम इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए इस वाले अल्फ़ा की इसमें होगी तो ए अल्फ़ा स्क्वायर और प्लस के alpha beta, alpha B sorry alpha B और प्लस के अल्फ़ा बीटा की बीटा में मल्टीप्लाई हुई और प्लस के बी और बीटा। ठीक है, इन दोनों की मल्टीप्लाई करके हमारे पे ये आ गया। और अब हम अंदर की इसमें ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ब्रैकेट की मल्टीप्लाई करने के अंदर आ गया हमारा A square alpha beta plus के A B alpha plus के ए बी बीटा प्लस के बी स्क्वायर। देखिए पिछले वीडियो के अंदर जो है, पिछले वाले क्वेश्चन का इसका पार्ट जो है उसके अंदर मैं ब्रैकेट में अंदर मल्टीप्लाई करना मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। ठीक है, अब हमें क्या करना है, अब हमें इन दोनों में से ये और ये दोनों जो है अल्फ़ा और इसके साथ में बीटा जो है, देखिए अंदर ये जो था हमने इसकी जो मल्टीप्लाई करके जो हमारे पास में आया है, इन दोनों की मल्टीप्लाई करके इसमें से और इसमें से हम कॉमन ले लेते हैं। तो इन दोनों में से जब हम कॉमन लेंगे तो हमारा आ जाएगा ए कॉमन आ गया अल्फ़ा स्क्वायर प्लस के बीटा स्क्वायर और प्लस के बी अल्फ़ा प्लस के बीटा और नीचे जो ब्रैकेट में आ गया हमारा, अब इसमें क्या करेंगे हम इन दोनों में से भी कॉमन ले लेंगे। तो हमारे ये जो है कॉमन में जो है हमारा अल्फ़ा प्लस बीटा जो है ये हमारा कॉमन बन जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास में आ गया ए स्क्वायर, सॉरी नीचे ए स्क्वायर अल्फ़ा बीटा और प्लस के ए बी अल्फ़ा प्लस के बीटा और प्लस के बी स्क्वायर। देखो तो हमारी ये सारी चीज़ जो है वो sum of zero, sum of zeros की फॉर्म में हमारे चेंज हो चुके हैं। सम ऑफ जीरोस की फॉर्म में चेंज हो गए हैं। हम यहाँ से इसे अल्फ़ा प्लस बीटा का स्क्वायर हम इससे पहले वाले क्वेश्चन में सॉल्व कर चुके हैं, तो हम उसी तरीके से इसे आगे आगे का हम इसे सॉल्व कर लेंगे। अब हमारे क्या हो गया, ए ब्रैकेट में यहाँ से जो होगी हम सम ऑफ जीरोस सम की वैल्यू यहाँ से पुट कर करे देते हैं, तो सम की वैल्यू क्या हो जाएगी, बी अपॉन ए का स्क्वायर, ये प्लस की वैल्यू चेंज हो जाएगी। अच्छा, इससे पहले वाले क्वेश्चन आप इसे देख के कंफ्यूज ना हो, वरना वीडियो बड़ी हो जाएगी अगर मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करूँगा। मैंने पहले वाले क्वेश्चनों में इसे सॉल्व किया हुआ है कि ये सम ऑफ ज़ीरो कैसे बदलेगा।
अच्छा फिर अब यहाँ से आ गया टू सी अपॉन ए और प्लस के बी माइनस के बी अपॉन ए, ये कर दिया upon A square into C upon A, इसकी वैल्यू रख दी हमने, और प्लस के ए बी और माइनस यहाँ से सम की वैल्यू बी अपॉन ए और प्लस के बी स्क्वायर हो गया ये हमारा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से ये कैंसिल हो गया, इससे ए स्क्वायर ये कैंसिल हो गया, इसका स्क्वायर करोगे तो B square upon A square हो जाएगा, उससे ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। आगे सॉल्व करते हैं हम, तो ये आ गया हमारा, इन दोनों में से अगर हम कर रहे हैं इसे, तो इसे सॉल्व करने के बाद में क्या हो जाएगा, हमने यहाँ से कर लिया, हम एक काम और करते हैं, इन इन दोनों में से, इन सब में से क्या देख आप देख रहे हो, वन अपॉन ए कॉमन आ जाएगा। तो हम क्या करते हैं, ए तो ये हो गया इंटू वन अपॉन ए जो है हमने कॉमन ले लिया, अंदर कॉमन लेने के बाद में हम पे रह गया बी स्क्वायर अपॉन ए, क्योंकि यहाँ करोगे B square upon A square हो जाएगा तो वन अपॉन ए कॉमन हो जाएगा, तो B square upon A common बच जाएगा हमारा यहाँ पे, ठीक है ना, अंदर रह जाएगा। अपॉन हो गया हमारा टू सी माइनस के बी स्क्वायर अपॉन ए। अच्छा अब यहाँ से अब हम नीचे करते हैं, देखिए हमारा इससे ये कैंसिल हो जाएगा और हम पे नीचे रह गया ए सी माइनस के बी स्क्वायर और प्लस के बी स्क्वायर। देखो यहाँ से कैंसिल, बी की बी में मल्टीप्लाई हुई बी स्क्वायर, यहाँ से दोनों कैंसिल हो गए, ए सी आ गया हमारा ये, ठीक है। अब इससे ये भी कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ से जो हम पे रह जाएगा, अब हम पे अब हमारे पास में क्या रह गया, अब हमारे पास में रह गया B square upon A minus के टू सी माइनस के B square upon A upon A C. अब इनमें से क्या करें, देखो इस प्लस से ये वाला भी कैंसिल हो गया, अब हमारे यहाँ से बच गया two C upon A C. अब two C upon A C में से सी से सी कैंसिल हो गया, अब यहाँ से देख रहे देखो सी से सी कैंसिल हो गया, तो हमारा आंसर क्या बच गया, माइनस के टू अपॉन ए। ये हो गया हमारे इस वाले पार्ट का आंसर। ओके, तो बच्चों इससे नेक्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन देखने के लिए आप मेरी वीडियो का अगला जो सेक्शन आएगा आप उसे देखते रहिए। जब तक के लिए नमस्कार।